Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video. आज दीपिका पादुकोन के लंजबॉक्स में धेर सारी मिर्ची है. क्योंकि एक इवेंट पर डिप्रेशन जैसे गंभीर मुद्दे पर बात करने पहुंची दीपिका पादुकोन, रनवीर सिंग से शादी के सवाल पर भड़ा कुछ ही. और लंजबॉक्स में खास तड़का लगाएंगे अमेरिकी गायक और अक्टर निक जोनस, जिन्होंने एक चाट शो के दौरान प्रियंका चोप्रा के साथ अपने रिष्टे पर खुल कर बात की. निक ने एक इंटर्व्यू में बताया कि उन्हें प्रियंका का सुझाया गया निक नेम पसंद नहीं. तो अज लंज बॉक्स की शुरुआत ही कर देते हैं एक स्वीट दिश से. सब को पता है कि सल्मान खान खाली वक्त अपने परिवार वालों के साथ बिताना पसंद करते हैं. अपने बिजी शिडियों से वक्त निकाल कर सल्मान खान बहन अर्पिता के घर पहुँचे. गलिकाल शाल अरपक्त जालों के साथ वक्तव कर दोक्त बेड़्घ खालों के सल्मान के सब्साधिरें. हुआ पज़ क्तु आसंद को बभ relying के साथ ही жен बिया है. लुआ के में खालों के साथ ही इध खालों के साथ हैं झालों के स priests sta ल Burke दालों के स्थाव. ऐसा करते हुए देखना नया नहीं था क्योंकि जल्मान खान जब भी आहिल के साथ होते हैं तो ऐसी ही मस्ती करते हैं लेकिन इस बार कुछ खास था इस बार जल्मान आहिल को रंगों के पहचान करवा रहे थे उन्हें लाल पीले रंगों के साथ कैसे कैन्वस पर खेला जाता है ये बता रहे थे और इस दोरान कभी वो जमीन पर लेट रहे थे तो कभी आहिल के पैरों की चाप से कैन्वस पर कुछ खास बनवाना चाह रहे थे आहिल इस दोरान गिर भी गए जिसके बाद वहां मौजूद लोगों ने तालिया बजाई और सल्मान ने एलान किया कि पेंटिंग पूरी हो गई आहिल को पेंटिंग सिखाते हैं सल्मान का ये वीडियो और पिता ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर करते हुए लिखा है मामू के साथ आहिल की कैन्वस पर पहली पेंटिंग मामा भांजे के इस वीडियो को सोशल मीडिया पर काफी पसंद किया जा रहा है एक ने लिखा सल्मान महान मामू हैं आहिल काफी खुश नसीब हैं एक ने लिखा हर बच्चे को ऐसा मामा मिलना चाहिए हाल ही में आहिल अपने पापा की फिल्म के ट्रेलर लॉंच के मौके पर भी सल्मान के साथ मस्ती करते नज़र आये थे सल्मान खान अपने भांजे आहिल शर्मा के बहुत खरीब हैं वो अक्सर अपने सोशल मीडिया आकाउंट पर आहिल के साथ अपनी तस्वीरें और वीडियो शेर करते रहते हैं जिसमें दोनों की बॉंडिंग नज़र आती है ऐसे है एक वीडियो में सल्मान आहिल को अपनी फिल्म सुल्तान के कुछ सीन्स दिखाते नज़र आए आहिल के साथ प्रिक्वस्ट करते हुए एक वीडियो शेर किया था जिसमें आहिल ने सल्मान को कुछ खिलाने के लिए उनकी तरफ अपना हाथ बढ़ाया लेकिन जैसे ही सल्मान ने अपना मूँ खोला आहिल ने वो निवडियो मौका कोई भी हो आहिल भी अपने मामू से मिलने पहुँच ही जाते हैं 2017 में बींग ह्यूमन साइकल लॉंच के मौके पर आहिल मंच पर नज़र आये थे 52 साल के सल्मान की भले ही अब तक शादी नहीं हुई हो लेकिन उने बच्चों से बेहत लगाव है और आहिल फिलहाल घर में सबसे चोटे हैं ऐसे में सल्मान का सबसे ज़्याद प्यार आहिल को ही मिल रहा है लॉंच बॉक्स में देशी खाने के साथ कुछ विदेशी तड़का भी लग जाए तो मज़ा ही आ जाए तो चलते हैं अमेरिका जहां हाली में प्रियंका चोप्रा से सगाई करने वाले निक जोनस ने प्रियंका और भारती संस्कृती से जुड़ी कई बाते की सगाई के बाद अमेरिका गई प्रियंका चोप्रा हाल ही में हुए न्यू यॉक पैशन शो में पहुची तो सब की निगाहें उन्ही पर जाकर ठहर गई प्रियंका ने ब्लेक ड्रेस पहली थी जबकि निक ने वाइट सूट के साथ ब्लेक बूट आई लगाई थी और इस मौके पर दोनों ने एक खास कपल फोटो शूट करवाया जो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है तस्वीरों में प्रियंका और निक की केमेस्ट्री की हर जगा चर्चा है और जब निक जोनस अमेरिका के एक पेमस टॉक शो में पहुँचे तो यहां भी निक और प्रियंका के रिष्टों पर ही चर्चा हुई हलांकि इससे पहले निक ने शो की शुरुआत में अपना नया गाना गाया लांच बॉक्स में आप एक तीखी और मसालेदार डिश जो दीपिका पाड़कोन और रनवीर सिंग के रिष्टे से जुड़ी है जिनकी जल्द ही शादी की अतकले जोरो पर हैं लेकिन इस पर सवाल पूछे जाने पर दीपिका को गुस्ता क्यूं आया चलिए देखते हैं क्यों से जुड़ी है पूंबाइब दरेसल दिपीका पाड़कोर मुंबाइ में फलो यानि फिक की लेडी ज़गनाइजेशन की ओर से आयोजिते कारी करम में शामिल होने पहुची थी लेकिन इस दौरान उनसे नवंबर में होने वाली शादी की अठकलों पर सवाल पूच लिया गया जिस पर नार जालकी साहिर करते हुए उन्होंने इसरूआ